दोस्तों डंकी के दूसरे पोस्टर ने आते ही इंटरनेट पर तहल का मचा दिया है। वहीं मनोज दिसाई कहते हैं कि ये पोस्टर कमाल का बनाया है और इसमें इंडिया का नक्षा भी है और एक अंजान आदमी अपने सफर पर निकल पड़ता है। वहीं मीडिया न्यूस की बातों को माने तो कहा जा रहा है कि डंकी का ड्रोब टू भी आने वाला है और उसका पहला रिव्यू करण चोहर ने कर लिया है। जो के मुसीबतों से भरा पड़ा होता है। और फिर लंडन पहुचने के बाद भी वो मुसीबतें खतम नहीं होती बलके बढ़ जाती है। फिर जो होता है वो आपकी रूह को भी हिला देगा और वो चारों दोस्त दुबारा भारत वापस आना चाते हैं लेकिन आ नहीं प सकती है। क्योंकि इसमें रॉमेंस और एक्षन तो उसी के साथ कॉमेडी भी भर भर के दिखाई गई है। और इस बार लग रहा है कि डंकी बॉक्स आफिस के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। शारुक बॉलिवुड के वो सुपरस्टार बन गए हैं जिन्नोंने एक साल म दो बड़ी ब्लोग बास्टर देकर बॉलिवुड का डूपता हुआ सितारा बचाया। और फिर अब बॉलिवुड के सबसे बड़े डारेक्टर राजकुमार हिराने के साथ डंकी लेकर आ रहे हैं। पहले पथान उसके बाद जवान और अब डंकी। मानो शारुक अब कोई भी तोड़ नहीं पाएगा। इस बार लग रहा है कि बॉक्स ऑफिस फटने वाला है। क्योंकि शारुक ने जो धमाका किया है वो पूरी इंडिस्टी को हिला देगा। पर आपको डंकी की सारी अबडेट मिलती रहती है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेर लाजमी कर देना धन्यवाद।